Hello everyone, welcome to our YouTube channel Ento agricos. Friends, Ento agricos एक ऐसा चैनल है जहाँ पे आपको बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में हम डिस्कस करते हैं। जो चीज़ें हमारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वही हम इसमें डिस्कस करते हैं। तो आज जो मैं आपके लिए लेके आई हूँ वो है हमारे पास Silkworm की स्टडी। तो आज हम ये पढ़ेंगे कि जो Silkworm है उसका लाइफ साइकिल कैसे होता है। तो स्टार्टिंग फ्रॉम अगर मैं बात करूँ Silkworm की तो इसमें सबसे पहले एग स्टेज होती है। जो इसका जो अडल्ट है वो एग प्रोड्यूस करता है, then इसके लार्वाज होते हैं और ये वाइट कलर के होते हैं, आप देख सकते हैं इस फोटोग्राफ्स में। और then जब ये लार्वा फर्दर ये आ, इसकी कन्वर्जन होती है और ये कोकून बनाते हैं जो कि हमें वाइट कलर का दिखता है। और ये लार्वा है, ये इसके ऊपर एक कवरिंग आ जाती है, इसको हम कोकून कहते हैं। और इसके ऊपर सिल्कन थ्रेड्स होते हैं, ये सिल्कन थ्रेड्स होते हैं। Then further ये जो कोकून है फर्दर ये प्यूपा बन जाते हैं। आप देख सकते हो इस पिक्चर में ये प्यूपा है और जो प्यूपा है प्यूपे से फर्दर अडल्ट बनेगा। इसमें जो इंसेक्ट है that is Silkworm, वो फर्दर अडल्ट बनेगा और अडल्ट का फिर मेनली क्या काम होएगा कि उसने फिर से एग्स बनाने हैं, जहाँ से फिर से वो लार्वा में कन्वर्ट होएगा, फिर कोकून, प्यूपा एंड अडल्ट। इसी यही इसका मेनली लाइफ साइकिल है। तो आज हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे कि जो Silkworm है, जो हम कपड़े पहनते हैं, जो हम बोलते हैं कि सिल्क, हमने सिल्क के कपड़े पहनने हैं, हमने ना जो और भी कुछ और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हम सिल्क की यूज़ करते हैं। तो उसमें से जो मेनली जो ये सिल्क सिल्क है क्या, ये एक फाइबर है। और इसमें क्या होता है, इसमें कॉन्टीन्यूसली कॉन्टीन्यूस स्ट्रैंड्स होती हैं। और जो ये फाइबर्स हैं ये मेनली दो तरह के हो सकते हैं, या तो नेचुरल फाइबर हो सकता है या फिर सिंथेटिक फाइबर हो सकता है। और अगर हम नेचुरल फाइबर की बात करते हैं तो उसमें हमारे पास कॉटन और सिल्क आता है। और अगर हम सिंथेटिक फाइबर की बात करते हैं तो उसमें पॉलिएस्टर हो गया या फिर नायलॉन हो गया, ये आते हैं। और जो हमारा सिल्क की अगर हम बात करें तो ये Silkworm एक इंसेक्ट है जहाँ से हमें ये सिल्क मिलता है। और ये सिल्क हम एज ए इसको हम कपड़ा सिल्क के कपड़े यूज़ करते हैं जो हम अपने लिए बनाते हैं, उसको हम पहनते भी हैं। और Silkworm का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है, बॉम्बेक्स मोरी है। और ये मेनली रिस्पॉन्सिबल होता है कि इसने सिल्क प्रोड्यूस करना है। और इसके जो कैटरपिलर्स होते हैं इस मॉथ के, वो क्या करते हैं, जो इसका कोकून होता है उस कोकून को हम यूज़ करके सिल्क प्रोड्यूस करते हैं। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि उसमें पहले एग था, then larva, then cocoon, then pupa and adult. ठीक है, तो उसमें जो मेनली उसका जो कोकून है वही सिल्क प्रोड्यूस करता है। और जो इंसेक्ट ये जो Silkworm का इंसेक्ट है उसको हम मलबरी Silkworm भी कहते हैं, क्योंकि ये मलबरी के जो लीव्स हैं उसको ये खाता है, शहतूत के जो लीव्स हैं उसको खाता है ये। और इसमें जो मेल्स और जो फीमेल मॉथ्स होती हैं वो फ्लाइटलेस है। फ्लाइटलेस का मतलब वो है कि वो उड़ नहीं सकते, वो ऐसे ही रहते हैं। और जो और इनके जो माउथ पार्ट्स है वो भी फंक्शनल नहीं होते। और जो मॉथ्स हैं वो डिफ़र होते हैं मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स में भी। जैसे इसकी जो अगर हम फीमेल की बात करें तो उसमें उसका जो एब्डोमेन है वो काफ़ी ज़्यादा लार्जर होता है। और अगर हम मेल्स की बात करते हैं तो उसमें जो उसके एंटीनाज होते हैं वो काफ़ी लार्जर होते हैं। तो इसमें मेनली इन दो चीज़ों की वजह से हम पहचान सकते हैं कि कौन कौन से वाला जो इंसेक्ट वो फीमेल है और कौन सा मेल है। क्योंकि जो फीमेल है उसकी हमने बात करी है कि उसका जो एब्डोमेन है वो लार्ज होता है, और जो मेल है उसमें जो इनके एंटीना का पेयर होता है वो बहुत ज़्यादा लार्जर होते हैं। अब हम Silkworm की हिस्ट्री की बात करेंगे कि ये कहाँ से आ, कब हमें पता चला कि सिल्क एक्चुअल में होता क्या है। It was discovered around 3500 BC in China. और जो मलबरी सिल्क है वो most common silkworm moth है, इसको हम यूज़ करते हैं फॉर सिल्क प्रोडक्शन के लिए। और जो आ, और मैं अगर बात करूँ कि जो सिल्क की रेयरिंग है उसको हम क्या बोलेंगे, सेरीकल्चर, क्योंकि उससे हमें सिल्क प्रोड्यूस करते हैं। और जो चाइनीज़ है वो क्या बोलते थे कि जो सिल्क की डिस्कवरी है वो स्टार्ट हो गई थी ट्वेंटी सेवन हंड्रेड बीसी में ही। और अगर हम अब की बात करें जो हम जो चाइना है वो उन्होंने बोला है कि ट्वेंटी सेवन हंड्रेड बीसी में ये स्टार्ट हो गई थी। उस टाइम पे क्या है कि वो छोटी सी एक टेल सुनाते थे, जैसे स्टोरी सुनाते थे कि ये एक्सीडेंटली डिस्कवर हुआ था। उस उस टाइम पे उनके जो प्रिंस थे होंग टीज वाइफ सी लिंगची, उन उनके टाइम पे ये डिस्कवर हुआ था। उसमें क्या हुआ था कि आ, आ, उन्होंने वो फर्दर इसको उन्होंने क्या किया, ये जो Silkworm है उसको यूज़ करके उन्होंने सिल्क बनाया था और वो फर्दर उसको एज ए गारमेंट्स यूज़ करते थे। और वो इसकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे, इसलिए उन्होंने इसको जो इसका जो Silkworm का नाम, सिल्क का नाम है उसको क्या बोला, Sainthan. Sainthan means the goddess of silkworms. और जो आफ्टर 300 एडी जो सेरीकल्चर था वो ट्रैवल कर लिया वेस्टर्न वर्ल्ड में और उसकी कल्टीवेशन होनी स्टार्ट होगी ऑल्सो इन इंडिया। और इंडिया में ये कैसे आया, अकॉर्डिंग टू ट्रेडिशन जो इंसेक्ट के एग्स थे और जो सीड ऑफ मलबरी ट्रीज ये इंडिया में कैसे लेके आए थे, जो चाइनीज़ प्रिंस थे उन्होंने अपने हेड में, हेड के मीन्स मतलब उनका जो वो अपने हेड के ऊपर जो पहनते थे।
ताज पहनते थे उसमें वो इंसेक्ट के एग्स और जो मलबरी ट्री के सीड्स हैं वो उसमें छुपा के लेके आए थे इंडिया में। ऐसे हमारे इंडिया में ये आ, इसकी प्रोडक्शन स्टार्ट हुई थी। देन अगर हम लाइफ साइकिल की बात करते हैं तो जो इंसेक्ट का लाइफ साइकिल है वो सिल्क मॉथ से स्टार्ट होता है। जब सिल्क वॉर्म की जो फीमेल है वो एग्स ले करती है, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है। देन ये जो हमारे पास एग्स हैं उसमें से कैटरपिलर्स प्रोड्यूस होते हैं और फर्दर जो ये जो कैटरपिलर्स हैं और जो लार्वे हैं वो फीड करते हैं मलबरी मलबरी लीव्स के ऊपर। जब वो मलबरी लीव्स के ऊपर फीड करते हैं तो वो प्यूपा बनाते हैं और जो प्यूपल स्टेज है उसमें क्या होता है वो उसके अराउंड अपने बॉडी के अराउंड एक नेट है उसको वीव कर लेते हैं, मीन्स कि उसको आ, उसकी बुनती कर लेते हैं, ठीक है। और उसमें अपने अपने आप को रखते हैं ताकि उसके जो आउटर जो हमारा इन्वायरमेंट है वहाँ से कोई भी उसको प्रॉब्लम ना हो, वहाँ पे कोई भी उसके उसकी प्रोटेक्शन अच्छे से कर सके। आफ्टर दैट फिर क्या होता है कि जो इसका जो हेड है वहाँ पे स्विंग्स होते हैं और जो फाइबर और जो स्पिनिंग होती है फाइबर्स की वो मेनली उसमें क्या होता है प्रोटीन्स होते हैं और वो सिल्क फाइबर्स बन जाते हैं, ठीक है। और फर्दर क्या होता है ये जो हमारे पास फर्दर ये प्यूपा है उसमें जो वही जो मैंने बताया कि उसमें प्रोटेक्टिव लेयर होती है और इसको हम कोकून बोलते हैं। और फर्दर ये जो कोकून है वहाँ से हमें ये सिल्कन थ्रेड्स मिलते हैं और वहाँ से अडल्ट भी निकलता है जो फर्दर वो एग्स प्रोड्यूस करते हैं। तो अब हम इसकी जो अलग अलग स्टेजेस है उसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। तो पहली जो स्टेज है वो हमारे पास एग है। ये हमारे पास क्या है कि जो एग जो सिल्क वॉर्म के अडल्ट्स हैं, आप देख सकते हो इस पिक्चर में, जो सिल्क वॉर्म का ये जो अडल्ट है वाइट कलर का, ये इसने येलो कलर की एग्स प्रोड्यूस किए हुए हैं। और इनका जो मेनली जो एग्स ये ले करते हैं ये स्मॉल साइज़ के होते हैं, जैसे डॉट्स जैसे दिखते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो ये डॉट्स जैसे लग रहे हैं। और एट ए टाइम एक फीमेल मॉथ वो मोर देन 350 एग्स वो प्रोड्यूस कर सकती है। और इन स्प्रिंग टाइम में जो एग्स हैच होते हैं वो due to the warm in the air होते हैं। जो हमारी एयर है वो बहुत ज़्यादा गर्म, उसकी गर्मी से वो एग हैच करती है। एंड uh, ये जो प्रोसीजर है एग हैचिंग का प्रोसीजर वो एक साल में एक बार ही आता है, ठीक है जी। Then we have another stage that is larva.
अब जो हमारे पास एग थे वो उसके लार्वास बनेंगे। और ये जो लार्वा जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि ये मलबरी लीव्स के ऊपर फीड करते हैं। ये देखो, ये मलबरी लीव्स के ऊपर फीड कर रहे हैं, ठीक है। Then ये ये लार्वा है वो ट्वेंटी सेवन डेज़ के लिए रहते हैं, एटलीस्ट ट्वेंटी सेवन डेज़ के लिए रहते हैं। और इसमें फाइव ग्रोथ स्टेजेस होती हैं जिसको हम इंस्टार बोलते हैं, इसको हम इंस्टार बोलेंगे। और इसमें मोल्टिंग्स भी होती हैं। और जब ये इनकी मोल्टिंग होती है तो वो क्या करते हैं, जो इसके ये हेयर्स हैं वो शेड कर देते हैं और सिल्कन स्मूथ स्किन आ जाती है इसकी। इसकी जो स्किन होती है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो जाती है। और यही एक जो लार्वा है वही एक वेजिटेटिव स्टेज है जिसमें इसकी ग्रोथ होनी होती है। और अगर हम बॉम्बेक्स मोरी की बात करते हैं तो उसको हम सिल्क वॉर्म कहते हैं। और इसका जो स्पेसिफिक होस्ट है, मीन्स के इसने किसके ऊपर फीड करना है, तो ये मेनली मलबरी सिल्क के ऊपर, मलबरी ट्रीज के ऊपर ही फीड करता है। और ये जो लार्वा है वो फोर टाइम्स मोल्ट करेगा। Then और जो एक दूसरे के बीच में जब हम जब ये लार्वा मोल्ट करते हैं तो इसके बीच में जो पीरियड होता है सक्सेसिव मोल्ट्स का, उसको हम इंस्टार कहते हैं। जो हमारे पास आता है, जो जो फॉर्म बन के आती है आफ्टर मोल्टिंग, जो इंसेक्ट की फॉर्म होती है उसको हम इंस्टार बोलेंगे। और जो सिल्क वॉर्म है जब उसकी हैचिंग होती है तो वो उसका जो साइज़ है one eighth of inch, extremely hairy, और उसमें हेयर्स भी बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। Then we have another form that is cocoon. जो कोकून स्टेज है इसमें क्या है, जो लार्वा है वो स्पिन करता है थ्रेड्स अराउंड it. ये देखो, ये जो फोटोग्राफ है इसमें बहुत ज़्यादा इसके ऊपर थ्रेड्स आए हुए हैं ताकि ये इसको प्रोटेक्ट कर सके किसी भी प्रेडेटर्स के। कोई भी इसके ऊपर अटैक करे तो वो उसको इससे अपने आप को बचाता है। और ये हमें ऐसे लगता है जैसे कॉटन बॉल होती है और इसमें बहुत सारे सिंगल सिंगल थ्रेड्स होते हैं। और जो लार्वा है वो इसके अंदर होता है, इस जो कोकून है उसके अंदर होता है और वो फर्दर उसकी प्रिपरेशन होती है, वहाँ पे प्रिपेयर करता है। और जो कोकून का कलर है वो वेरी कर सकता है कि उसने क्या खाया है, और ये mainly white to yellow colour का हो सकता है। और जो सेकंड मोल्टिंग होती है इनसाइड कोकून, और इसमें क्या है, जो लार्वा है वो ब्राउन कलर का प्यूपा बन जाता है, ठीक है। और ये mainly approximately two to three weeks लेता है, जिसमें जो प्यूपा है वो फर्दर अडल्ट मॉथ में कन्वर्ट होगा। जो इसकी नेक्स्ट स्टेज है, कोकून से अडल्ट बने, तो उसके उसको कन्वर्ट होने में दो से तीन वीक लग जाते हैं, ठीक है।
अनदर वी हैव इसके ये हमारे पास फर्दर प्यूपा आ गया, जिसमें जो कोकून है उसमें उसकी जो ग्रोथ होती है, ताकि ये प्यूपा फर्दर क्या बनेगा, हमारे पास अडल्ट बनेगा। ये मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है, ये कॉटन बॉल्स के अंदर ही होता है। और इसमें जो इसके साइड पे ये देखो, ये जो थ्रेड्स हैं वो मेनली 1.5 के एम लॉन्ग भी हो सकते हैं। देन और मेनली जो कोकून में जो प्यूपा होता है और जिसके आउटर कवरिंग होती है वो मेनली प्रोटेक्शन के लिए होती है। और मैंने आपको ऑलरेडी बताया हो कि इसका जो कलर है वो वेरी कर सकता है कि वो कैसे उसके ऊपर फीड कर रहा है, कि किन चीज़ों के ऊपर वो फीड कर रहा है, ठीक है। और अल्टीमेटली इसमें से हमारे पास मॉथ आता है। ये भी वही है जिसमें हमने देख, और जब हमारे पास अब अगर हम बात करते हैं कि जो सिल्क वॉर्म है उसको हमने मच्योर होने देना है ताकि उसकी जो कोकून है वो ब्रेक हो जाए और उसमें से आ, आ, उसमें से हमारे पास अडल्ट आएगा, ठीक है। तो इस केस में क्या है, अगर सिल्क वॉर्म्स हैं वो बहुत ज़्यादा मैच्योर हो जाती हैं और उस वो ब्रेक हो जाते हैं थ्रू द कोकून, तो तो क्या है जो सिल्क है वो हमारे लिए यूजलेस होगा, वो कमर्शियल पर्पजेज पर्पजेज के लिए हम उसको नहीं यूज़ कर सकते, ठीक है। तो ये बोलते हैं कि अगर जो हमारे पास इनकेस्ड इंसेक्ट है उसको हमने क्या करना है, उसको हमने वाटर बॉइलिंग वाटर में रखना है ताकि जो इसके इनहेबिटेंट्स हैं वो हम किल कर दें और इसको आ, और आ, इसकी जो ग्लू है उसको हम डिज़ोल्व करें, ठीक है। और इसमें कोकून भी हो, दोनों को हम इसमें डिज़ोल्व करें। और जो एंड होता है सिल्क का, then located and the cocoon unwound into a spindle to made to into thread, और वहीं से हमें थ्रेड मिलता है। अनदर फर्दर इसमें एक स्टेज आती है जिसको हम अमीगो बोलते हैं। वो क्या है जिसमें वो अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट करता है और ये रिप्रोडक्टिव स्टेज होती है, लेकिन इसमें जो इसके मॉथ्स हैं वो फंक्शनल नहीं होते, उसके माउथ पार्ट फंक्शनल नहीं होते और ये फ्लाइटलेस होते हैं। अनदर वी हैव हमारे पास क्या आता है, मॉथ। मॉथ जो एंड में हमारे पास इसकी जो अडल्ट स्टेज है। फिर क्या है, जो हेरी सिल्क वर्म वो उसमें से राइज होता है, वो एग्स को क्रैक करके वहाँ से वो निकलता है। और ये मेनली मलबरी लीव्स के ऊपर ही फीड करते हैं और ये लार्ज अमाउंट ऑफ लीव्स को फीड कर लेते हैं। अराउंड थर्टी डेज इसमें लगते हैं ताकि वो नेक्स्ट स्टेज में जाए। और देन ये जो प्यूपा है वो चेंज हो जाता है अडल्ट में, और जो फीमेल मॉथ है वो फर्दर क्या एग्स ले करते हैं आफ्टर मेटिंग, और इसका जो लाइफ साइकिल है फिर दोबारा से वो स्टार्ट हो जाता है। So friend, this was all about silkworm. आप आई होप कि आपको ये लेक्चर पसंद।